आपकी बाल्टी कितनी भरी हुई है? फेलिक्स अपने कमरे में ब्लॉक्स का मीनार बना रहा था। जब उसकी छोटी बहन अंदर आई और कहने लगी, मुझे भी ये बनाना है। फेलिक्स ने गुस्से से उसे देखा और कहा, यहाँ से चली जाओ, तुम अभी छोटी हो। फेलिक्स की बहन ने कहा, मैं बड़ी हूँ। फेलिक्स ने कहा, पीछे हटो, तुम इसे गिरा दोगी। उसकी बहन ने फिर से उसे जवाब दिया, मैं ख्याल रखूंगी। फेलिक्स ने कहा, जाओ, जाके अपने खिलौनों से खेलो। फिर फेलिक्स की बहन ने उसके उन ब्लॉक्स के मीनार को गिरा दिया। ठा! फेलिक्स जोर जोर से चिल्लाने लगा, दादा जान, दादा जान। एना दौड़ के दादा जान के पास गई। फेलिक्स ने दादा जान को देखा तो दादा जान ने आगे से अपनी बहन की बाल्टी को खाली किया। फेलिक्स हैरान हुआ। दादा ने कहा, सबकी तरह एना के पास भी एक नज़र न आने वाली बाल्टी है। जब उसकी बाल्टी खाली होती है तो वो उदास होती है, लेकिन जब वो बाल्टी भरी हुई होती है तो उसे अच्छा लगता है। क्या तुमने कभी अपनी बाल्टी को नहीं देखा? हम्म, ना नज़र आने वाली बाल्टी। पता नहीं, समझ नहीं आया कि दादा जान कहीं मजाक तो नहीं कर रहे। लेकिन अगले दिन जब फेलिक्स उठा तो उसके सर पर एक छोटी सी सलेटी रंग की बाल्टी थी। फेलिक्स जब नीचे आया तो उसकी अम्मी जल्दी में थी। आज मेरी मीटिंग है और काफ़ी देर हो गई है, एना आराम से बैठो। फेलिक्स किचन में गया और अलमारी में से चौको निकालने लगा। उसका पाँव फिसला और वो सब के सब ज़मीन पर बिखर गए। फेलिक्स की अम्मी ज़ोर से चिल्लाई, फेलिक्स तुम स्टूल भी तो इस्तेमाल कर सकते थे। फेलिक्स को लगा कि उसकी बाल्टी खाली हो रही है। एक कतरा गिरा। एना हंसने लगी और पाँव से ज़मीन पर गिरे हुए चौकों को रगड़ने लगी। अम्मी ने कहा, जाओ जाके झाड़ू लाओ और साफ करो। साथ ही साथ स्कूल की बस भी हॉर्न बजा रही थी, पौ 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 पौ। उसने जल्दी से सब साफ किया और अपना मफिन उठाया, लेकिन उसी के साथ इससे पहले कि वो एक लुकमा लेता, उसके कुत्ते ने उचक के उसका वो मफिन पकड़ लिया और खा लिया। वो जाके बस में बैठा तो उसकी बस में बैठे एक क्लास के बच्चे ने कहा, देखो इसका बस्ता, हा हा हा, मेरे छोटे भाई के पास भी ऐसा ही बस्ता है। एक कतरा गिरा। कुछ बच्चे खुसर फुसर कर रहे थे, एक और कतरा गिरा। ये सुबह ही थी अभी, लेकिन फीलिक्स को लगा जैसे उसकी बाल्टी खाली हो रही है। वो उदास हो गया। उसका दिल ही दिल में गुस्से से बुरा हाल था और वो सोच रहा था कि उसकी क्लास के बच्चे लड़खड़ा के गिर जाएं। अभी वो सोच ही रहा था कि आगे क्या बुरा होने वाला है कि उसकी टीचर कमरे में आई और उन्होंने फीलिक्स के आगे एक कागज़ रखा और कहा, शाबाश फीलिक्स, तुमने बहुत अच्छी कहानी लिखी। क्या तुम अपनी ये कहानी अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हो? क्या तुम ये कहानी उनको सुनाना चाहते हो? ड्रॉप ड्रॉप, एक कतरा बाल्टी में डला, एक और कतरा बाल्टी में डला। डायनासोर की कहानी फीलिक्स की तरफ से। उसने लंच बॉक्स खोला तो उसमें उसकी अम्मी की तरफ से उसके लिए एक कागज़ था। एक और कतरा उसकी बाल्टी में गिरा। टीम के कैप्टन आज होंगे वेरोनिका और फीलिक्स। एक और कतरा उसकी बाल्टी में गिरा। उसकी आर्ट के टीचर ने कहा, वाह, कितना अच्छा, कितनी अच्छी भैंस है। ये भैंस नहीं है, ये कुत्ता है। और जो भी है रंग बड़े अच्छे हैं। एक और कतरा गिरा। तुम्हारा बैग कितना अच्छा है। एक और कतरा गिरा। फीलिक्स को लगा जैसे उसकी बाल्टी भरती चली जा रही है। फिर उसने महसूस किया कि सब बच्चों के पास इसी तरह की बाल्टी है। कागज़ गिरे तो उसने कहा, रुकें, मैं आपकी मदद करता हूँ। एक और कतरा उसकी बाल्टी में गिरा। उसने एक दोस्त को उसकी गेंद पकड़ाई तो एक और कतरा उसकी बाल्टी में गिरा। फीलिक्स बैठा हुआ था बेंच पे, साथ एक बच्चा बैठा था। फीलिक्स ने पूछा, आज तुम्हारा पहला दिन है, मैं फीलिक्स हूँ। उस बच्चे ने कहा, हाँ, मेरा नाम आमिर है। फीलिक्स ने महसूस किया कि उसकी बाल्टी भर गई है, लेकिन साथ साथ जब वो किसी की मदद करता है, एक कतरा उसकी बाल्टी में गिरता है और एक कतरा दूसरे की बाल्टी में गिरता है। फीलिक्स भागता हुआ घर जब पहुंचा तो उसने अपने दादा से कहा, दादा जान, दादा जान, आप बिल्कुल ठीक कहते थे, सबके पास एक एक बाल्टी होती है और सबकी बाल्टी में कतरे कम या ज़्यादा होते हैं। लेकिन जब उसने देखा तो उसकी बहन की गुड़िया को उसके कुत्ते ने नोच के ख़राब कर दिया होता है। फीलिक्स उस कुत्ते को डांटता है और कहता है कि ये क्या किया तुमने, ये क्या कर दिया तुमने, मेरी बहन की सारी गुड़िया ख़राब कर दी। लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि जैसे हम इंसानों की बाल्टियाँ होती हैं, वैसे इन जानवरों की भी बाल्टियाँ होती हैं। जब हम इनके साथ अच्छा बर्ताव करते हैं तो इनकी बाल्टियाँ भर जाती हैं और जब हम नहीं करते तो इनकी बाल्टियाँ खाली हो जाती हैं।
उसने आगे से फिर अपनी बहन से कहा कि चलो अम्मी जब ऑफिस से आएंगी तो तुम्हारी गुड़िया को ठीक कर देंगी, लेकिन तुम क्या मेरे साथ चल के कमरे में उन ब्लॉक्स का मीनार दोबारा से बनाना चाहोगी? चलो हम चल के मीनार बनाते हैं। वो बहुत खुश हुई और भाई के साथ कमरे में आ गई और दोनों ने मिलकर ब्लॉक्स का मीनार बनाया। तो बच्चों, हमें इस कहानी से ये सबक मिलता है कि हम जब दूसरों की मदद करेंगे तो फिर हम भी खुश रहेंगे, और जब हम दूसरों के साथ बुरा करेंगे तो हम खुद भी उदास हो जाएंगे। इसलिए आइंदा से दूसरों की मदद करने में कभी ना हिचकिचाएं और कोशिश करें कि दूसरों की मदद करें, दूसरों के साथ अच्छा सलूक करें और सिर्फ इंसानों के साथ नहीं, जानवरों के साथ भी अच्छा सलूक करें। खुश रहें, सेहतमंद रहें। अल्लाह हाफिज़।